नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट असलाम उलेकूम एंड वल्कम तू नई सुभा कहानी घर प्यारे बच्चों ये है नई सुभा स्टोरी टाइम और आज हम एक सबक आमोस कहाई सुनेंगे एक तफ़ा का जिकर है एक जंगल में शेर दरख के नीचे सो रहा था चुहे ने शेर को जो सोते देखा तो इसे शरारत सूजी इसने सोचा आज तो मैं शेर को खूब तंग करूंगा वो कभी शेर के पेट पे चड़ता और कभी फुदक किवतर जाता इसको शेर का पेट नर्म नर्म लग रहा था इसको और भी मज़ा आया शेर की आँख खुल गई एक दो दफ़ा तो शेर ने बरदाश्ट किया फिर उसके बाद शेर ने कहा अब मैं इसको छोड़ूंगा नहीं फिर जब चुहा दुबारा आया तो अब की बार शेर ने इसे पकड़ लिया और शेर ने कहा अब बोलो चुहे मिया क्या मसला है चुहा बोला माफ कीज़े बाश्ट सलामत वलती हो गई आएंदा नहीं करूंगा शेर ने कहा क्या याद करोगे चुहे मिया हमने तुम्हारी जान बक्षी चुहा फुशी से नीचे उत्रा और इसके बाद कहने लगा बाश्ट सलामत कभी भी अगर आपको मीरी ज़रूरत ह कोई तो मैं जरूर आपका साथ दूँगा शेर बहुत दोर से हसा और उसके बाद शेर ने कहा तुम मेरी क्या मदद कर सकते हो और वहां से चला गया इसके बाद क्या हुआ एक दिन शिकारी ने शेर को पकड़ लिया और उसे जाल में फांस लिया शेर बिचारा वहां से नि वहां से नहीं निकल पाया वहीं से उस चुहे का गुजर हो रहा था चुहे ने देखा कि तो वही शेर है कि जिसने मेरी जान बक्षी थी ओह ये क्या बाशा सनामत जाल में बसे हुए है चुहा गया और इस अपने चोटे-चोटे दांतों से उस जाल को कुतरना शुरू किय और देखते ही देखते चुहे ने जाल को अच्छा खासा कुतर लिया और फिर यू शेर के बाहर आने की जगा बन गई बाकी दो शेर ने रगाया और यू शेर जाल से बाहर आ गया शेर ने कहा चुहे मिया आज से मेरी और तुम्हारी दोस्ती पकी और वाकई अल्ला ताला ने कोई भी चीज इस दुनिया में बगेर हिकमत के नहीं बनाई प्यारे बच्चों इस कहानी से हमें ये सबक मिलता है कि हमें कभी किसी चीज का मजाख नहीं उड़ाना चाहिए और किसी को हकीर नहीं जानना चाहिए मिलेंगे अगली कहानी के साथ तक तक के लिए अल्ला हावेज अल्ला हावेज